दोस्तों, फिर एक बार आपका हमारे channel Piggy Bank में स्वागत है। आज हम अंग्रेजी का एक शब्द लेकर आए हैं, nod लेकर आए हैं। तो आइए देखते हैं nod शब्द का डेफिनेशन क्या होता है। Nod का spelling N O D nod होता है। यह ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों वर्ब है। इसमें द्वित्व नाउन, द्वित्व वर्ब बीच में डी को डबल करके बनाया जाता है और इसमें भी डबल डी को करके बनाया जाता है। मतलब to move your head up and down as a way of saying yes और as a sign to somebody to do something. मतलब सिर हिलाना अपनी स्वीकृति जतलाने या किसी को काम करने का इशारा करने के लिए, मतलब नवाना। Example, everybody at the meeting nodded in agreement. दूसरा example, nod your head if you understand what I am saying and shake it if you don't. Noun, ये nod नाउन भी होता है जो एक काउंटेबल नाउन होता है। इसका मतलब होता है नवाई, नगन। फ्रेजल वर्ब के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे nod ऑफ, इसका मतलब होता है to fall asleep for a short time, यानी कि झपकी लेना। झपकी लेना को इंग्लिश में nod ऑफ कहते हैं। Thanks for watching.